रिपोर्टर्स हैं, वो तो हर जगा पहुच जाते हैं ये रिपोर्टर भी कुछ कम नहीं है ये चोरी करते हुए चोर का भी इंटर्व्यू ले लेते हैं देखिये, इसका लाइफ टेलेकास्ट प्रिजेंटिंग रिपोर्टर उर्वशी इन इंटर्व्यू विद चोर शकीर नमस्ते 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 मैं हूँ उर्वशी फसाद की जड़ मैं गपशप टीवी से बोल रही हूँ और सिर्फ यहां आप लोगों के लिए आई हूँ एक खास इंटर्व्यू करने वो भी एक खास चोर के साथ मैं तो आ गई हूँ चोर कहा रही है लगता है उसकी बेल नहीं हुई है आई आईयो अबबा आईयो अबबा आईयो अबबा आप यो अबबा आप ये जो गाना काते काते आ रहे थे हैंए इसके असली बोल हैं है नग्वा इसक्यूस मी इंग्लिस समझती हैं जी में हिंदी में बात करता हूं वो जो गाना ना हायो अब्बा उसी रभबा के पास मेरा अब्बा है तो डारेक बात्ची चल लिए लगता है आपने ज़रूर कोई चोरी की होगी और आपको पुलिस ने बहुत मारा होगा मारा पुलिस ने चोरी पे으니까 तो पिर आप इसमें वज़े पता हैं कि आपको पोलिस ने कियूं मारा बैप आगल तो नहीं है पुलिस को कम वज़ा चाहिए होता है वह तो बिलावजा सबाब समझके मारते हूं और ने पवर डेबन गंदा मारते हैं फिर सहाब से पुर साथ कु सूर बताता है फिर तीन गंटे और मारते हैं के तो टेलर था फिल्म आप चल रही है बेटा जितने भी जूते हो पहन के आते ना पुलिस हाले उसकी सारी रणिंग मेरे पूरी की उन्होंने उन्होंने जेख रही एक तरफ एक चेश्मा बना दिया उन्होंने मैंने का दूसरा बना तरह बलत तरह बाप के नौकर अगली दफ़ा आना इतना हमारा है अप सिग्रेट पी रहा हूं ना तो धूँआ मूं से निकल रहा है बताओ धूआ तो मूं से ही निकलेगा हाँ जाहर उसको जगा नहीं मिलती है ना बहुत हमारा है बताता हूं हुआ क्या मैं चोरी पर नहीं पिटा हूं मैं फंक्शन में चला गया वहाँ एक महान कलाकारा थी फिल्मों में गाते थी वह गाना गाने आई के लिगी मैं आपको वह गाना सुनाएंगी जो बहुत हीट हुआ था और मेरा बड़ा बेटा मेरे पेट में था और गहाना बहुत हुआ था और इसके बाद वह हुआ रही दूसारा गाना गाने के लिग ability बड़ा हीट हुआ तो यह छोटा बेटा पेट में था तीसरा ऐ है अजी बेटी पेट मेना चड़ गया मैंने का भेन कभी खाली पेट भी गा लगा लेगर अगर बता फ्ञानग, थाने से आने के बाद किसी को बैठने का नी कहना क्या मितलब, अबबा on the further smile के अरॉश ख़दा की कसम पहले ने के एड़ी सिंञा होगे इस निघेतिक बसाने, जडराके और आइंग, मेनि बख्लण होगे जी जी फिर गिया चौती दफ़ा फिर आए फिर मारा मैंने का यार तरह तो दिली लग गया यहां पर भाबा अशुजा दिया है लोग मुझसे कहना बहुत मुबारा को पीशे से मोटे हो रहे हो जी अच्छा आप मुझे ये बताइए कि आपने अपना पहला जुर्म कब किया ये अच्छा सवाल है दूसरा पूछो चुलो बता देता हूं पहला जुर्म मैंने जब किया जब मैं पैदा हुआ था क्या मतलब पैदा होती डाइए की जेप काट ली पैसे बीनिली अम्मा से क्यों जैसे में पैदा हुआ ना आख माल दी दाई शर्मा गई अम्मा से अम्मा पुछा भाई फीज़ बताओ कहने शोड़ो ना साथ से पैसे लिए लगा थी लगोंगी तो इसका मतलब है जब आपने अपना पहला जुर्म किया आप दो मिनिट के थे इस्क्यूज मी उमर सही बताओ दो मिन्ट सत्रा सेकंड दो मिन्ट में तो आख खुली थे मेरी सत्रा सेकंड में वारदात की थी मैंने फिर फिर बताईए और बताईए मुझे और बताईए कि आपने जेब काटना क्यों छोड़ दिया बस ये भी एक वाक्या है हुआ ही हूँ एक दफ़ा एक आदमी ख़ड़ा हुआ तक काला काला समझती है ऐसा सुफएद पैंड शेट पहन के उसका बतवा जहां गरता पीछे सा काले रंगा सुफएद पैंड से मेरे नजर पड़ी बतवे की बतवे की नजर मुझ पे हम दोने की नजरे मिली मेरे मुझ से पानी निकला है मैंने बिलेड निकाला है बिलेड मैंने मारा बतवे पे खून का फुवारा निकला है एक मिनिट एक मिनिट आपने कहा आपने बटवे पर ब्लेड मारा तो फिर खून कैसे निकला बस वही गलती हो गई ना मैं समझा बटवा है बटवा ने था उसके पैंड फटी भी तो कुछ और था वो अब आपने निवस चैनल है अभी अभी चोरी करके आरहा है घर से पारिक नहीं बैठता हाँ पीला घर है काले दंका दर्वाजा है नीला गेठ है छोटी-चोटी खिडिकिया है खुलती बाहर को अंदर से बन हो जाती है हीरे के हाथ्च चरी करके लारहा हैं पतनी घर का नमबर क्या है मैं बताती हूं जामहाच सो सत्रा क्यों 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 वह मेरा घर है थेहरो अब ही मैं पलोसरोime अवर्य यही तो बताने आया था ममें अंदर क५ाने आपड़ा तो तुम्हें देने आया है और आज का इंट्रिव्यू यहीं समापत होता है तो मैं तुम्हें पीछे देखते हूं थैंक्यू निशबबा खेर गुड़नाइट अपोलू उर्वशी एंशकील आप जानना चाहेंगे कि हमारे जोजिस को आपकी परफॉर्मेंस कैसी लगए एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट नहीं शुदी जी मुझे आप से एक सवाल पूछनाँ आप लोग मेरे कपलों का मजाग उडा दे नहीं मैं तो एक न्यूज रिपोर्टर हूँ मैं इन फाक्ट इस चोर भाय से एक और सवाल पूछना चाहती हूँ प्लीज प्लीज आज बताइए ना शुर्ती जी कैसी लग रही है इनके कपड़ों में आज तो कॉक्टेल बनी वी है यह कॉक्टेल कैसे बताइए उपर से शेर्बत का गिलास नीचे से लस्टी का गिलास ओ आराम आया आराम आया मैं शकील मिया आपकी आपकी जो जुबान है ना उसका लट उठा रहा था कि यह कौनसे कौनसे नए तरकश में से तीर निकाल निकाल के आप फेंक रहे हैं मुझे बड़ा मजा हा रहा था एनुरोशी एज इस लिए अधर सपोर्टिंग आर्टिस तुड़े अब मैं चाहता हूँ कि आप कुछ कहें और ये सपोर्टिंग आर्टिस बने मैं कब से रुखा रूण में वही करने वाली हो रुख जाईए हाँ अगले इंशालला आप अगले रूण में ज़रूर दिखेंगी हमें फिर भी मैं आपको एड दूँगा अगले वाकई मेरी शकील के चेहरे से नजर नहीं उठ रही थी हलांकि मुझे लगा तुम लोगों ने इतना एक पीक पे ले गए हमें वेर वेर लाफिंग उनकंट्रोलबली उसके बाद एक वैली आई काफी लंबी वैली आई जहां से आप लोग अपने आपको बड़ी मुश्किल से उठाने की कोशिच कर रहे थे तो शकील मुझे वहां पर एक ड्रॉप जरूर लगा बट उसके लिए दोस फ्यू मोमेंट्स एट यहां पर सांस नेना मुश्किल हो रहा था इन उसके टान आए पर एक लोगाओ आपको आपके लेए आपके लीए ने वाह थे औरॉप तो जूटी हां ने अपको तो जे लेए अपके लाचोर रहे लागे ट्रॉप ने कुछ जोस्क्त पंता ओसा उठावारा अपने सोच की पार राज देदेश का अगर नाउटे रह